नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं Sangeeta from LearnoHub, the learning platform जहां पढ़ सकते हो Math Science SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम आपके लिए लाए हैं NCERT Solutions for Class 8। Topic हमारा है Weavers, Iron Smelters and Factory Owners, question number 1 to 11। चलिए देखते हैं आज के चैप्टर में हमें क्या-क्या इंटरेस्टिंग मिलता है। चलिए बच्चों, हमारा आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा है what kinds of cloth had a large market in Europe. Question हमारा क्या कह रहा है, यूरोप में, अ, किस प्रकार के कपड़ों की ज़्यादा डिमांड थी। तो ज़्यादा डिमांड वाले कपड़े जो थे यूरोप में वो थे silk and cotton. Silk and cotton की बहुत ज़्यादा डिमांड थी। उसके अलावा और जो डिमांड में थे वो थे चिंट्स, कॉसेज, जामदानी, बैंडाना, इस प्रकार के कपड़े वहाँ पर डिमांड में थे। आइए देखते हैं, cotton and silk fabric were in great demand in all, in Europe and some other also, chintz, cosses, bandana and Jamdani. अब ये बैंडाना, जामदानी ये सब थे क्या, या फिर ये क्लॉथ ही थे, मगर किस प्रकार के थे उसके बारे में हम आगे के आंसर्स में देखेंगे। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 हमारा है व्हाट इज जामदानी। जामदानी क्या है? जामदानी, अ, अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में हम देखते हैं जामदानी का वर्क। तो जामदानी जो था वो फाइन क्वालिटी के म-, मसलिन क्लॉथ पे, अ, typically grey and white, uh, fine quality के मसलिन क्लॉथ जो कि typically grey and white colour में होते थे, उस पर वीविंग की जाती थी जो कि होती थी, अ, लूम के द्वारा। वीविंग, अ, या तो हाथ से भी की जा सकती, मशीन से भी की जा, की जा सकती, बट, अ, इसकी जो खासियत थी वो क्या थी, इस पे जो वीविंग की जाती थी वो लूम के द्वारा की जाती थी, जो बहुत ही खूबसूरत लगती थी। और इस पे जो, अ, थ्रेड का यूज़ होता था वो यूज़ था gold and, uh, cotton, gold and cotton mixture thread का इसमें यूज़ होता था। इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट जो, अ, सेंटर्स थे जहाँ पर ये काम किए जाते थे वो थे बंगाल में डेक्का, अ, जिसे कि आज हम ब-, जो कि आज बांग्लादेश में ढाका में, ढाका एंड, uh, उसके अलावा प्रो-, यूनाइटेड प्रोविंसेस में लखनऊ, ये इसके मोस्ट सेंटर थे जहाँ पर इसका काम किया जाता था। और आइए देखते हैं अब हम answer. Jamdani weave early twentieth century, Jamdani, Jamdani is a fine muslin on which decorative motifs are woven on the loom, typically in grey and white. Often a mixture of cotton and gold thread was used. The most important centers of Jamdani weaving were Dhaka in Ba-, Bengal and Lucknow in the United Provinces. तो इन जगहों पे इसका मोस्टली काम होता था। जामदानी था क्या? जामदानी किसे कहते थे? फाइन क्वालिटी का, फाइन क्वालिटी का grey, typically grey and white colour में मसलिन क्लॉथ जिस पर कि लूम के द्वारा वीविंग की जाती थी, और वो वीविंग जो होती थी वो होती थी gold and cotton mixture thread की। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि जामदानी क्या किसे कहते थे। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 हमारा है व्हाट इज बैंडाना। बैंडाना किसे कहा गया था?
बैंडाना ब्राइट कलर के स्कार्फ होते थे जिन्हें, जिनका यूज होता था नेक और हेड के लिए। नेक और हेड के लिए होता था। बैंडाना जो वर्ड था ये निकला था हिंदी के बांधना वर्ड से। इसका जो मेथड था बनाने का वो टाई एंड डाई वाला मेथड था, जिसमें कि कपड़ों को बांधते थे और फिर कलर करते थे। इस मेथड से ही बनता था। ज़्यादातर ये राजस्थान वाले एरिया में बनाया जाता था। आइए हम देखते हैं answer. Similarly, the word bandana now refers to any brightly colored and printed scarf for the neck और head. Neck और head के लिए यूज होता था, ब्राइट कलर के ये होते थे और प्रिंटेड होते थे। Originally, the term derived from the word bandhana and refer to a variety to brightly colored cloth produced through a method of tying and dyeing. Tie and dye method से बनता था। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 हमारा है हु आर अगेरियाज। अगेरियाज कौन थे? वो थे एक कम्युनिटी थी जो कि, अ, आयरन स्मेल्टिंग का काम करती थी। नाइनटीन सेंचुरी के लास्ट तक हम देखते हैं कि जब सूखा पड़ता है तो इनका काम बंद हो जाता है। लेकिन टिस्को के, टिस्को की जब स्थापना होती है उस टाइम जब आयरन माइंस जो आयरन के लिए माइंस जो खोजी जाती हैं उसमें ये, यही उनका, अ, साथ देते हैं, यही उन्हें बताते हैं, इन्हीं के जरिए उनको पता चलता है और फिर टिस्को की स्थापना होती है। चलिए आइए देखते हैं हम answer. Agarias community is specialized in the craft of iron smelting. Iron smelting में स्पेशलाइज्ड थे ये, आयरन स्मेल्टिंग का काम करते थे। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 हमारा है fill in the blanks. Fill in the blanks है, क्या करना है आपको पता है। मैंने पहले से फिल कर रखा है, जो ब्लू पोर्शन है वो मैंने फिल कर दिया है। आपको यहाँ समझना है, अपनी बुक में देखना है, समझना है और फिर फिल करना है। चलिए आइए देखते हैं इसमें A, the word chintz come from, comes from the word chintz. जो वर्ड है वो कहाँ से आया है? वो आया हिंदी के छींट वर्ड से। हिंदी का छींट वर्ड, जो कॉटन क्लॉथ होते थे उन पे ऑल ओवर जो डिजाइन होती थी उसे कहा जाता था छींट, उसी से आया है चिंट्स। नेक्स्ट हम बात करते हैं बी। बी हमारा है Tipu sword was made of, कौन से स्टील से बनी थी टीपू की जो तलवार थी, टीपू की जो स्वॉर्ड थी वो कौन से स्टील से बनी थी? वो बनी थी वुड से। वुड्स स्टील जो कि जिसमें कार्बन की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा होती थी और जिसकी वजह से उसकी धार जो होती थी वो बहुत तेज होती थी, बहुत ही शार्प होती थी। वो इतनी शार्प होती थी कि कहते थे कि लोगों के जो कवच होते थे वो तक इससे कट जाते थे। उसकी इसी क्वालिटी की वजह से आज भी वो इंग्लैंड के म्यूजियम में रखी हुई है। नेक्स्ट हम देखते हैं C, India's textile export decline in the, किस सेंचुरी में इंडिया का जो एक्सपोर्ट था, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट था, वो किस सेंचुरी में डिक्लाइन कर दिया गया? वो डिक्लाइन हो गया नाइनटीन सेंचुरी में। नाइनटीन सेंचुरी में डिक्लाइन हो गया। क्यों डिक्लाइन हो गया? कि क्योंकि उस समय इंग्लैंड जो था वहाँ भी बहुत सारे, अ, क्लोथ जो थे वो रेडी होने लगे, बहुत सी मशीनें थीं, उनकी वजह से। हम बाकी के जो रीजंस हैं कि किस वजह से ऐसा हुआ वो हम आगे के क्वेश्चन में देखेंगे, आगे के आंसर में देखेंगे कि किस वजह से इंडिया का एक्स-, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट जो है वो नाइनटीन सेंचुरी में डिक्लाइन हो गया।
चलिए आइए देखते हैं हम आगे का क्वेश्चन। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा है, how do the names of different textiles tell us about their history. Different textiles अपनी हिस्ट्री अपने नामों से कैसे बताते हैं, आइए देखते हैं। The names of different textiles tell us about their histories because शब्दों में इतिहास छुपा है, इतिहास छुपा है शब्दों में। uh, शब्दों के द्वारा, वर्ड के द्वारा हम टेक्सटाइल की जो हिस्ट्री है उसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे मसलिन। मसलिन जो कि यूरोपियन ट्रेडर्स ने सबसे पहले अरब के जो मर्चेंट्स थे उनके पास देखा था मौसूल में, मौसूल जो कि अभी इराक में है उनके पास देखा था, जो कि वो इंडिया से लाए हुए थे। तो अ, मौसूल में देखा था इसलिए उसका नाम उन्होंने रख दिया मसलिन। जो भी सॉफ्ट वोवन टेक्सटाइल होता था उसका, उसे वो मसलिन के ही नाम से बुलाने लगे और यहीं से जो ये वर्ड है वो काफ़ी फेमस हो गया। आइए देखते हैं muslin. European traders first encountered, encountered fine cotton cloth from India carried by Arab merchants in Mosul in present day Iraq. So they began referring to all finely woven textile as muslin, a word that acquired wide currency. Next हम देखते हैं, uh, calico. Calico, the cotton textile which they took back to Europe along with the spices came to be called calico, and subsequently calico became the general name for all cotton textile. जब यूरोपियन जो है स्पाइसेस के लिए आते हैं केरल, वहाँ पर उन्होंने जो ये फाइन, अ, कॉटन देखा उसको, उसे, अ, उसे उन्होंने कैलिको के नाम से बुलाया और यहीं से कैलिको नाम से जो कॉटन है वो फेमस हो जाता है। आइए देखते हैं, नेक्स्ट हम देखते हैं चिंट्स। चिंट्स क्या है? चिंट्स जो कि, अ, कॉटन, अ, चिंट्स, अ, जो वर्ड है ये हिंदी के छींट वर्ड से लिया गया है। जो, अ, जो क्लॉथ होता था उस पे, पूरे क्लॉथ पे डिज़ाइन बनी होती थी, फ्लावर डिज़ाइन बनी होती थी जिसे कि छींट कहा जाता था। फ्लावर एंड लीफ की डिज़ाइन बनी होती थी जिसे छींट कहा जाता था, उसी वर्ड से निकला था चिंट्स, ऐसे क्लॉथ को चिंट्स कहा गया। नेक्स्ट है बैंडाना। बैंडाना जो कि, अ, बैंडाना जो कि, अ, ब्राइट कलर में होते थे, बैंडाना ब्राइट कलर में होते थे और ये ब्राइट, ब्राइट कलर के स्कार्फ होते थे जिनका यूज होता था नेक और हेड के लिए। बैंडाना जो इसका प्रोसेस होता था, ये बैंडाना जो वर्ड है ये बांधना, हिंदी के बांधना से बना और इसका जो प्रोसेस होता था इस, इन कपड़ों को तैयार करने का वो टाई एंड डाई जो होता था उस तरह होता था। कपड़ों को बांधा जाता था और उस, और उसे डाई किया जाता था, इसी से इसका नाम हो गया बैंडाना। नेक्स्ट आइए हम देखते हैं bandana. The word bandana now refers to any brightly coloured and printed scarf for the neck और head. Originally the term derived from the word bandana, uh, bandhana, the word bandhana and refer to a variety to brightly colored cloth produced through a method of tying and dyeing. Tie and dye method से ये बनता था। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा है, why did the wool and silk producers in England protest against the import of Indian textile in the early eighteen century?
Wool and silk producer, England के जो वूल एंड सिल्क प्रोड्यूसर्स थे उन्होंने अर्ली एटीन सेंचुरी में इंडियन टेक्सटाइल इंपोर्ट के अगेंस्ट प्रोटेस्ट क्यों किया? तो उन्होंने इसलिए प्रोटेस्ट किया क्योंकि, अ, इंग्लैंड में न्यू न्यू इंडस्ट्रीज़ जो थी वो, अ, इस्टेब्लिश हो रही थी, नई नई नए नए कारखाने खुल रहे थे और लेकिन वहाँ पे जो डिमांड थी वो इंडियन, अ, क्लोथ की थी, इंडियन टेक्सटाइल की डिमांड ही ज़्यादा थी। तो उन्हें जो कॉम्पिटिटर दिख रहा था वो इंडिया ही दिख रहा था। इसी वजह से उन्होंने इंडियन टेक्सटाइल के अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया जिससे कि उनकी, उनके, आ, उनका जो इम्पोर्ट है उस पर रोक लगाई जा सके और, आ, इंग्लैंड में इंग्लैंड के ही कपड़े जो हैं वो बिक सकें। इसके लिए उनकी गवर्नमेंट ने उनका साथ दिया और कैलिको प्रिंटिंग जो थी उस पर उन्होंने रोक लगा दी और कैलिको एक्ट लाया गया जिसमें कि, आ, कैलिको पे वो उन्होंने पूरी तरह से पाबंदी लगा दी और जो इंडियन टेक्सटाइल था उन पे, अ, इंग्लैंड में ही इंडियन कैलिको प्रिंट जो थे वो डाले जाने लगे। उन्हें दिखा कि, अ, इस होड़ में जो कंपटीशन है इन-, इंडिया के साथ उसमें उन्हें बहुत सारे टे-, टेक्निकल, अ, सुधार चाहिए, टेक्निकल डेवलपमेंट चाहिए, जिसके लिए उन्होंने बहुत सारे टेक्न-, टेक्निकल डेवलपमेंट किए जिससे कि वो इंडियन टेक्सटाइल को कम्पीट कर सके। तो उन्होंने प्रोटेस्ट क्यों किया? क्योंकि उनके, क्योंकि उन्हें अपनी इंडस्ट्रीज़ जो थी वो इस्टेब्लिश करनी थी और उनके यहाँ जो, अम, डिमांड थी वो इंडियन, इंडियन टेक्सटाइल की ही डिमांड उनके यहाँ ज़्यादा थी। इस वजह से उन्होंने प्रोटेस्ट किया कि इंडियन टेक्सटाइल को के इम्पोर्ट पर आप रोक लगाइए जिससे कि इंग्लैंड में सिर्फ हमारे ही, अ, जो हमारा ही टेक्सटाइल जो है वो बढ़ सके, हमारी टेक्सटाइल की डिमांड हो। आइए आंसर देख, देखते हैं। The wool and silk producers in England protest against the import of Indian textiles in the early 18th century because at this time textile industries had just begun to develop in England. In England, unable to compete with Indian textile, English producer, producers wanted a secure market within the country by preventing the entry of Indian textile. क्यों? क्योंकि इंडियन टेक्सटाइल की वहाँ पे डिमांड थी और वो अपने आप को सिक्योर करना चाहते थे। इस वजह से उन्होंने सोचा कि इंग्लैंड में सिर्फ हमारे ही कपड़े बिके, हमारा ही टेक्सटाइल जो है वो रहे। इस वजह से उन्होंने इंडियन टेक्सटाइल के अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 हमारा है, how did the development of cotton industries in Britain affect textile producers in India? Britain cotton textile के डेवलपमेंट के बाद इंडियन टेक्सटाइल प्रोड्यूसर्स जो थे उन पे क्या अफेक्ट पड़ता है? तो जाहिर सी बात है, पहले क्या था, पहले के मार्केट में सिर्फ कॉटन, अ, इंडियन कॉटन की ही डिमांड थी, इंडियन, अ, कॉटन टेक्सटाइल की ही डिमांड थी। लेकिन जब, अ, नेक्स्ट कंपनी आ जाएगी तो उनके साथ उन्हें कम्पीट करना पड़ेगा, तो प्रॉब्लम आएगी। उसके अलावा बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जो कि उनके, अ, प्रोड्यूसर्स को फेस करनी पड़ी। क्या थी, आइए देखते हैं। The development of cotton industries in Britain affected textile producers in India in several ways. First, Indian textile now had to compete with British textile in the European and American market. अब क्या है, पहले यूरोपियन एंड अमेरिकन मार्केट जो था वहाँ पर इंडियन कॉटन टेक्सटाइल की ही डिमांड थी, वहाँ पर अब इन्हें कम्पीट करना पड़ा था ब्रिटिश टेक्सटाइल्स के साथ।
नेक्स्ट है second, exporting textile to England also became increasingly difficult since very high duty were imposed on Indian textile imported into Britain, into Britain. Next हमारा क्या है कि uh, जो इंडियन कॉटन टेक्सटाइल था उनका जो इम्पोर्ट था इंग्लैंड के लिए उस पर एक्साइज ड्यूटी जो थी वो काफ़ी बढ़ा दी गई। जो इंडियन टेक्सटाइल प्रोड्यूसर्स थे जो कि उन्हें पे करना उनके लिए बहुत ही मुश्किल हो गया। Next, by the beginning of the nineteen century, English made cotton textiles successfully ousted Indian goods from their traditional markets in America, Africa, Africa, America and Europe. Traditional market जो इंडियन टेक्सटाइल वीवर्स के प्रोड्यूसर्स के लिए जो आ, उनकी ट्रेडिशनल मार्केट थी यानी कि अफ्रीका, अमेरिका एंड यूरोप, वहाँ से उन्हें बाहर कर दिया गया क्योंकि वहाँ की मार्केट में ब्रिटेन के कपड़े आ गए और जो कि सस्ते भी थे और एक्साइज ड्यूटी भी इंडिया पे काफ़ी लग गई थी, जिसकी वजह से इंडिया वहाँ को वहाँ के मार्केट से बाहर कर दिया गया, जिसकी वजह से बहुत सारे वीवर्स जो थे वो आ, आ, वो बेरोज़गार हो गए। और सबसे ज़्यादा बुरी हालत जो थी वो बंगाल के जो वीवर्स थे उनकी थी, क्योंकि बंगाल में ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो थे वो वीविंग का काम करते थे, तो वहाँ के वीवर्स की हालत जो थी वो सबसे ज़्यादा बुरी हो गई क्योंकि वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग बेरोज़गार हो गए। लेकिन आगे हम देखते हैं कि इससे भी ज़्यादा बुरी हालत होती है 1830 में हम देखते हैं, 1830 के टाइम में हम देखते हैं इंडियन मार्केट जो होती है वो पूरी तरह से पट जाती है ब्रिटिश के, ब्रिटेन के जो कपड़े थे उससे। और 1880 तक हम लोग देखते हैं कि जो इंडिया में जितना कॉटन यूज़ होता है उसका 2/3 पार्ट जो था वो पूरा ब्रिटिश के ही कॉटन के यूज़ से हो पूरा पूरा होने लगा। वहाँ के लोगों में जो डिमांड थी वो ब्रिटिश, ब्रिटेन के जो कपड़े थे उनके सस्ते होने की वजह से उन्हीं की डिमांड थी। आइए देखते हैं आगे, thousand of weavers in India were now thrown out of the out of employment. Bengal weavers were the worst hit. English and European companies stopped buying Indian goods and their agents no longer gives. Uh, जो यूरोपियन कंपनीज थी, English एंड यूरोपियन कंपनीज जो थी, उन्होंने इंडियन जो टेक्सटाइल था उन्हें लेने से मना कर दिया, उन, उन्हें लेने पर उन्होंने रोक लगा दी और इस वजह से जो वीवर्स थे, जो प्रोड्यूसर्स थे, उन पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग अनएम्प्लॉय हो जाते हैं। और यहाँ के तक खुद जो इंडिया की मार्केट होती है वहाँ से भी इंडियन जो टेक्सटाइल होता है उसकी डिमांड काफ़ी कम हो जाती है। चलिए बच्चों हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 हमारा, why did the Indian iron smelting industry decline in the nineteen century? Indian iron smelting industries जो थी वो नाइनटीन सेंचुरी में डिक्लाइन क्यों गई, डिक्लाइन पे क्यों आ गई? आ, क्योंकि उसके बहुत सारे रीजन थे। क्या थे आइए देखते हैं। The Indian iron smelting industry decline in the nineteen century because new forest law were introduced by the British. Britishers के द्वारा न्यू फॉरेस्ट लॉ ला दिया गया जिसके तहत जो फॉरेस्ट था उसे फॉरेस्ट को गवर्नमेंट प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर दिया गया। अब उसमें बाकी लोगों के जाने पे मनाही हो गई। आयरन स्मेल्टर्स जो थे उन्हें आयरन कहाँ मिलता था, कहाँ वो उसे गलाने का काम, स्मेल्टिंग का काम किया करते थे, वो फॉरेस्ट में किया करते थे। अब फॉरेस्ट में जाने पे उन, उन्हें उन पे, उनके फॉरेस्ट जाने पे रोक लग गई। तो अब जब ऐसा हो गया तो उन्हें आयरन नहीं मिलेगा, उसे वो स्मेल्ट नहीं कर पाएंगे। तो इस वजह से आ, वो ये, ये एक बड़ा रीज़न था आयरन स्मेल्टिंग, आयरन स्मेल्टिंग जो इंडस्ट्रीज़ थी उनके डिक्लाइन होने का। नेक्स्ट है हमारा the iron smelters had to pay a very high tax to the forest department for every furnace they use. This reduce their income. जो आयरन स्मेल्टर्स थे उन्हें एक हाई टैक्स जो था वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को पे करना पड़ता था, जिसकी वजह से जाहिर सी बात है जब हाई टैक्स पे करना पड़ेगा तो उनकी इनकम जो है वो रिड्यूस होगी। इनकम रिड्यूस होने से, अ, जो टैक्स जो उन्हें पे करना पड़ता था, अ, आयरन जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट था आयरन स्मेल्टर्स को उन्हें जो टैक्स पे करना पड़ता था वो काफ़ी ज़्यादा होता था, जिस जो उन्हें पे करना मुश्किल था और उनकी इनकम इससे काफ़ी रिड्यूस हो रही थी, जिसकी वजह से ऐसी जगह इंसान काम नहीं करना चाहेगा, जाहिर सी बात है। तो इस, तो ये भी एक बड़ा रीज़न था उसके डिक्लाइन होने का। क्यों? क्योंकि टैक्स जो था वो बहुत ज़्यादा था, उसे पे करना मुश्किल था और इनकी जो इनकम थी वो रिड्यूस हो रही थी। नेक्स्ट है iron smiths in India began using the imported iron to manufacture utensils and implements. अ, इसी टाइम में क्या हुआ, ब्रिटेन से, अ, आयरन जो है वो इंपोर्ट होने लगा। अ, इसकी वजह आयरन ब्रिटेन से इंपोर्ट होने के की वजह से जो आयरन स्मिथ्स थे वो इंपोर्टेड आयरन का ही यूटेंसिल्स और चीज़ों के लिए वो यूज़ करने लगे, जिसकी वजह से जो लोकल स्मेल्टर्स थे उन, उनका जो प्रोड्यूस, उनका जो प्रोडक्शन था उसकी डिमांड में काफ़ी कमी आ गई। तो ये भी एक रीज़न में हम देखते हैं कि ब्रिटेन से जो इंपोर्ट हो रहा था आयरन, उसका यूज़ जो ये, अ, आयरन स्मिथ्स थे वो यूटेंसिल्स और चीज़ों के लिए करने लगे, तो इस वजह से जो आयरन स्मेल्टर्स थे इनके आयरन की डिमांड में कमी आ गई। आइए देखते हैं। Uh, this, uh, in, uh, inevitably, uh, power lowered the demand for iron produced by local smelters. तो ये रीज़न थे, एक तो फॉरेस्ट लॉ का चेंज होना, दूसरा, uh, टैक्स जो था वो काफ़ी ज़्यादा हाई टैक्स पे, uh, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को पे करना, और थर्ड रीज़न था कि इम्पोर्टेड आयरन का यूज़ जो लोगों के द्वारा होने लगा। तो ये सारे रीजंस थे जो आयरन स्मेल्टर्स जो इंडस्ट्री जो थी, आयरन स्मेल्टर्स इंडस्ट्री जो थी उसके डिक्लाइन होने के। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 हमारा है, what problems did the Indian textile industry face in the early years of its development. Indian textile industries को अपने अर्ली ईयर्स में किन प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा। इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज जिन्हें कि अपने अर्ली ईयर्स में नाइनटीन सेंचुरी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो थी वो फेस करनी पड़ी, लेकिन हम देखते हैं जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आता है वहाँ से इनकी प्रॉब्लम्स जो थी वो धीरे-धीरे कम होने लगी। क्या थी प्रॉब्लम्स, आइए देखते हैं। In the first few decades of its existence the textile factory industry in India faced many problems. It found it difficult to compete with the cheap textile imported from Britain. Britain से जो टेक्सटाइल इंपोर्ट होता था वो काफ़ी सस्ता होता था, जिससे कि इंडियन मार्केट्स में उनकी काफ़ी डिमांड थी।
कंपेयर इंडियन टेक्सटाइल के, क्योंकि इंडियन टेक्सटाइल उसके कंपेयर में महंगा था, जिसकी वजह से इंडियन टेक्सटाइल को उन्हें कम्पीट करने में प्रॉब्लम्स हो रही थी। नेक्स्ट हमारा क्या है, in most countries governments supported industrialisation by imposing heavy duty on imports. This eliminated competition and protected infant industries. Other countries क्या थी, अपने इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए उन्होंने, अ, जो इम्पोर्ट था, इम्पोर्ट पे हैवी ड्यूटीज़ लगा दी, जिसकी वजह से टैक्स जो था वो ज़्यादा पे करना पड़ता था। तो जैसे अगर इंडिया के, अ, का टेक्सटाइल वहाँ जाता है तो उस पर इम्पोर्ट टैक्सेस जो थे वो उन्हें काफ़ी पे करने पड़ते थे, जिसकी वजह से उनका जो प्रॉफिट होना चाहिए था वो उन्हें नहीं मिल रहा था। और वहीं उनकी जो, जो अदर कंट्रीज़ होती थी उनकी खुद की इंडस्ट्रीज़ जो थी वो फल फूल रही थी, क्योंकि उन पे ऐ-, उन्हें कोई ऐसा इम्पोर्ट टैक्स जो था वो पे नहीं करना पड़ रहा था। और उन, वहाँ पर जो उनकी नई इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज थी उन्हें भी आगे बढ़ने का मौका इससे मिल रहा था। नेक्स्ट हम देखते हैं the colonial government in India usually refuse such protection to local industries. Colonial Indian, uh, government जो थी वो, uh, इस तरह के कोई भी इम्पोर्ट टैक्सेस जो थे वो अदर कंट्रीज़ पे नहीं लगा रही थी, जिसकी वजह से, uh, जो प्रॉफिट मिलना चाहिए था वो इंडियन, uh, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को नहीं मिल रहा था। और जो अदर कंट्रीज़ का टेक्सटाइल था वो यहाँ पर, uh, इस वजह से वो सस्ता था, जिसकी वजह से डिमांड ज़्यादा थी। और इंडियन टेक्सटाइल जो है, अ, उन्हें इस तरह का ऐसा कोई सपोर्ट जो था वो नहीं मिल रहा था कि गवर्नमेंट की तरफ से कि अग-, अदर कंट्रीज़ पे वो टैक्स लगा दे और उनकी चीज़ें यहाँ पे महंगी बिके, बिके तो उन, उनकी डिमांड जो है वो कम हो। तो ऐसा कुछ नहीं था, कोई ऐसा, अ, गवर्नमेंट की तरफ, तरफ से कोई सपोर्ट नहीं था, जिसकी वजह से उन्हें प्र-, प्रॉब्लम्स हो रही थी कि उनके जो, अ, उनका जो टेक्सटाइल था वो महंगा था अदर कंट्रीज़ से। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 हमारा कह रहा है what helped TISCO expand steel production during the First World War. During the First World War, uh, TISCO steel production को एक्सपेंड होने में किसने हेल्प की? तो समझते हैं इसको। TISCO, uh, Tata iron and steel company. तो टिस्को जिसकी की फाउंडेशन का जो टाइम था वो था नाइनटीन सेवन, नाइनटीन सेवन में इसकी फाउंडेशन थी और जो इसका सेटअप था आयरन एंड स्टील का जो सेटअप था वो बहुत ही अपॉर्चुन टाइम में हुआ, वो हुआ 1912 में। 1912 में हुआ। उस टाइम में क्या था कि, अ, रेलवे ट्रैक जो थे वो काम हो रहा था और उसके लिए ब्रिटेन से आयरन जो था वो इंपोर्ट किया जा रहा था, क्योंकि जो गवर्नमेंट थी उस समय कॉलोनियल गवर्नमेंट थी, उनका मानना था कि इंडिया में बहुत अच्छी क्वालिटी का आयरन जो है, आयरन ओर नहीं मिल सकता, इसलिए वो ब्रिटेन से इंपोर्ट हो रहा था और, अ, यहाँ के लोगों को तो न, काम नहीं मिल रहा था इस हिसा-, इस जो काम ये इतना बड़ा था तो लेकिन यहाँ के लोगों को अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही थी। बट ये जो टाइम था इनके सेटअप का वो बहुत ही अपॉर्चुन टाइम था, क्योंकि उसी समय 1914 में वर्ल्ड वॉर जो था वो छिड़ गया।
वर्ल्ड वॉर छिड़ जाने से जो, अ, ब्रिटेन से इंपोर्ट होके इंडिया आ रहा था आयरन, वो सारा जाने लगा यूरोप में और इंडिया में उसकी सप्लाई बंद कर दी गई। बस, अ, कहते हैं ना कि लाइफ में बस एक क्लिक चाहिए होता है, तो बस वही क्लिक मिला उस टाइम में टिस्को को। और जो ये रेलवे ट्रैक का काम था वो दे दिया गया उस टाइम में टिस्को को, क्योंकि, अ, ब्रिटेन से जो इंपोर्ट होके आ रहा था उस पर रोक लग गई, वो यहाँ ना आके वो यूरोप जा रहा था, क्योंकि, अ, वर्ल्ड वॉर की जो नीड थी यूरोप के लिए, तो उसमें वहाँ पे उसके यूज़ के लिए वो जाने लगा। अब, अ, रेलवे ट्रैक का काम मिल गया टिस्को को, लेकिन जब, अ, first world, first world war जो था वो और लंबा छिड़ गया, क्योंकि ये चला था 1914 टू 1918, इतने टाइम तक चला था। तो जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो था वो लंबा खिंच गया, अ, यहाँ से क्या हुआ कि जो भी थोड़ा बहुत ब्रिटेन से इंपोर्ट हो रहा था वो सारा बंद हो गया, बल्कि टिस्को को ही ऑर्डर मिलने लगा, टिस्को से ही जाने लगा यूरोप के लिए। क्यों, जो, अ, रेल के, अ, रेल के पहिए जो थे, कह लीजिए, अ, कैरेज व्हील्स जो थे, वो, अ, शेल्स, गोलो, जो गोलो के शेल्स थे, वो सारी चीज़ें वहाँ पे बन रही थी, तो उन चीज़ों का ऑर्डर यहाँ मिलने लगा और यहाँ से लो-, वहाँ पे एक्सपोर्ट होने लगा, यूरोप के लिए एक्सपोर्ट होने लगे चीज़ें। तो हम देखते हैं 1919 तक, अ, जो कॉलोनियल गवर्नमेंट थी इंडिया में, उसका करीब नाइन, करीब 90% जितना मैन्युफैक्चर होता था टिस्को में, उसका 90% जो था वो कॉलोनियल गवर्नमेंट जो थी वही ले लेती थी। और जैसे जैसे समय बीतता गया, अ, टिस्को जो था पूरे ब्रिटिश एम्पायर का, टिस्को पू-, पूरे ब्रिटिश एम्पायर का बिगेस्ट स्टील प्रोडक्शन जो था, मैन्युफैक्चर था, वो बन चुका था। आइए अब हम आंसर देखते हैं। TISCO was set up an opportune time all through the late 19th century. India was importing steel that was manufactured in Britain. मैंने बताया भी क्योंकि, अ, ब्रिटेन से इंपोर्ट किया जाता था इंडिया में, अ, जो ब्रिटेन में बनता था, अ, स्टील, वो इंपोर्ट किया जाता था इंडिया में। In 1914 the first world war broke out. Steel produced in Britain now had to meet the demands of war in Europe. Europe की वॉर जो में जो नीड थी, वॉर की जो नीड थी, उसकी डिमांड में वहाँ का जो, आ, स्टील था, आयरन था, जो ब्रिटेन से आ रहा था, वो वहाँ पे जाने लगा। So imports of British steel into India declined dramatically and the Indian railway turned to TISCO for supply of railway rails. As the war dragged on the for several years, TISCO had to produce shells and carriage, carriage wheels for the war. By 1919, the colonial government was buying 90% of the steel manufactured by TISCO. Over time, TISCO became the biggest steel industry within the British Empire. तो उस समय तक हम देखते हैं ब्रिटिश एम्पायर का वो जो इस-, टिस्को था वो, अ, बिगेस्ट स्टील इंडस्ट्री बन चुका था।
तो आ, उसको हेल्प किससे मिली वो हमने समझ लिया, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है। जैसे कि अभी हमने पहले के क्वेश्चन में क्या देखा था कि उसमें कॉटन इंडस्ट्री के लिए था कि कॉटन, कॉटन इंडस्ट्री भी आगे बढ़ती है, वो कब बढ़ती है, तो वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आता है उसी समय डिमांड बढ़ती है, क्योंकि बाहर से जो कपड़े आ रहे थे आ, उस पर रोक लग गई और यहाँ के, यहाँ से बाहर भी बन के जाने लगा, इस वजह से डिमांड बढ़ी। तो आ, जो एक्सपेंड होता है हम देखते हैं कॉटन टेक्सटाइल, वो भी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान ही एक्सपेंड होता है। उसी तरह टिस्को को भी उसी समय टिस्को स्टील इंडस्ट्री जो है वो भी उसी समय एक्सपेंड होती है जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर रहता है। और किस लिए होती है, क्योंकि जो बाहर से इंपोर्ट होके आ रहा था उस पर रोक लग जाती है और यहाँ से बल्कि डिमांड जो है वो वहाँ पे बढ़ जाती है, यहाँ से वहाँ पे सप्लाई होने लगती है। तो ये उसके एक्सपेंड होने का रीज़न था। तो बच्चों हमारा आज का चैप्टर होता है कंप्लीट। आई होप कि आपको समझ में आया होगा और आपको अपने चैप्टर के रिवीजन में इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो मिलते हैं next chapter and next solution के साथ एट LearnoHub. LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।